तो देखिए, आगरा जा रही ट्रेन को भेज दिया भरतपुर के ट्रैक पर 110 की स्पीड में इमरजेंसी ब्रेक लगाकर लोको पायलट ने रोकी गाड़ी को। लोको पायलट ने 1500 यात्रियों की बचाई जान। स्टेशन मास्टर ने दिए गलत सिग्नल, करीब आधा घंटे तक बयाना स्टेशन पर खड़ी रही ट्रेन। इसमें 1500 से ज़्यादा यात्री थे ट्रेन में। गलत सिग्नल से देख चालक ने तुरंत यह लिया फैसला। और हम इस वीडियो में बात करेंगे आगरा जाने वाली जो दो गाड़ियाँ हैं वो भी इसकी वजह से खड़ी रही। हम देखेंगे इसमें जो बालासोर था उसका जो रिपोर्ट थी उसके बारे में हम जानेंगे। उसमें आपको पाँच लोगों को गिरफ्तार भी किया गया और जो रेलवे में खाली पद है उन पर भी चर्चा की गई है। और हम देखेंगे कि आगरा जा रही ट्रेन थी, इसकी जांच किस प्रकार की जा रही है, तो इस वीडियो में हम पूरा चर्चा करेंगे। तो ये देखिए आपके सामने रही गाड़ी जो इसमें गलत सिग्नल देने की वजह से कई और गाड़ियाँ भी खड़ी रही और ये गाड़ी आपके 30 मिनट तक खड़ी रही। तो साथियों, हम इस वीडियो में पूरी चर्चा करेंगे। एक तो आपके आगरा जा रही ट्रेन को भेज दिया भरतपुर ट्रैक पर, तो आपके जो लोको पायलट ने सूझबूझ के 1500 से ज़्यादा यात्री थे जिनकी जान बचाई उसके बारे में। और हम देखेंगे एक आपके जो हुआ था बालासोर, उड़ीसा के बालेश्वर में जो 2 जून को हुई ट्रेन दुर्घटना की जांच अभी तक कहां पर पहुंच गई है और हादसे के बाद सुरक्षा श्रेणी में जितने भी रिक्त पद भरने के आदेश है वो दे दिए गए हैं। तो इससे एक और आपके तैयारी करने वाले अभ्यर्थियों को भी फायदा होगा कि जो नई दिल्ली है वो रेलवे बोर्ड ने सोमवार को अपने सभी जोनों को पदोन्नति की रिक्तियों को भरने के लिए एक विशेष अभियान शुरू का निर्देश दे दिया है। विशेष रूप से सुरक्षा श्रेणी में इस पर खास जोर दिया जाएगा, जो सेफ्टी डिपार्टमेंट की है उसमें खास जोर दिया जाएगा। रेलवे ने यह कदम ओडिशा के बालेश्वर में हुए तिहरे ट्रेन के हादसे के कुछ दिनों बाद उठाया। बालेश्वर हादसे में दो सौ अट्ठासी लोगों की मौत हुई थी, जबकि 1100 से अधिक घायल हुए थे। सुरक्षा श्रेणी में रिक्त पद होने की वजह से रेलवे को आलोचनाओं का सामना करना पड़ रहा है। आदेश सभी रेलवे जोन के महाप्रबंधकों को भेज दिया गया है। इसमें मैं आपको बता दूं, सेफ्टी कैटेगरी से कुछ जो पोस्ट होती है, जो आपके जैसे गुड्स गार्ड है, लोको पायलट है, सिग्नल है, मतलब जो रनिंग स्टाफ है उसके बारे में, सिग्नल टेलीकॉम, ये जो पोस्टें होती है वो आपके सेफ्टी कैटेगरी की होती है। आइए हम देख लेते हैं पूरी घटना। तो ये देखो, ये आपके जानलेवा गलती स्टेशन मास्टर ने दे दिए गलत सिग्नल, करीब आधे घंटे तक बयाना स्टेशन पर खड़ी रही ट्रेन। आगरा जा रही ट्रेन को भेज दिया भरतपुर के ट्रैक पर। 110 की स्पीड में इमरजेंसी ब्रेक लगाकर रोकी गई। बांद्रा गोरखपुर हॉलीडे को दिया गलत सिग्नल। उड़ीसा के बालासोर जैसा ट्रेन हादसा बयाना रेलवे स्टेशन पर होने से बच गया। बयाना के स्टेशन मास्टर ने Bandra Gorakhpur holiday special train को आगरा जाने की बजाय भरतपुर जाने के लिए सिग्नल दे दिया। 110 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से दौड़ रही ट्रेन के चालक को जैसे ही गड़बड़ी की आशंका हुई, उसने तत्काल उच्च अधिकारियों को अवगत कराते हुए ट्रेन को इमरजेंसी ब्रेक लगाकर रोका गया। अचानक ट्रेन रुकने से यात्रियों में हड़कंप मच गया। इस वजह से ट्रेन करीब आधा घंटे तक रुकी। अगर ट्रेन गलत ट्रैक पर चली जाती और आगे चल रही किसी गाड़ी से टकरा जाती तो हादसा हो सकता था, लेकिन ड्राइवर की सूझबूझ से घटना टल गई। वहीं बयाना स्टेशन के स्टेशन मास्टर बद्री प्रसाद मीणा ने घटना से इनकार किया। जानकारी के अनुसार गाड़ी संख्या जीरो पाँच जीरो पाँच four Bandra Gorakhpur holiday special train Mumbai से चलकर गोरखपुर जा रही थी। कोटा से गंगापुर रुकने के बाद ट्रेन के आगरा के लिए रवाना हुई। रेलवे अफसरों के अनुसार ट्रेन को बयाना से होकर आगरा की ओर जाना था। ट्रेन जब बयाना रेलवे स्टेशन के करीब पहुँची थी कि तभी ड्राइवर ने देखा कि ट्रेन को भरतपुर की ओर ले जाने के सिग्नल दे रखे हैं। इस पर उसने सूझबूझ का परिचय देते हुए तत्काल आपातकालीन ब्रेक लगा दिए। अचानक ब्रेक लगाते हुए यात्रियों में हड़कंप मच गया। उल्लेखनीय है कि यह घटना रविवार शाम की है। वरिष्ठ मंडल वाणिज्य प्रबंधक रोहित मालवीय से कई बार संपर्क किया गया, लेकिन उन्होंने फोन रिसीव नहीं किया गया। आगरा जाने वाली दो गाड़ियाँ खड़ी रही तो आपके और प्रथम दृष्टया सिग्नल देने से स्टेशन मास्टर की गलती इसमें है। सूत्रों के अनुसार जब ट्रेन नॉन स्टॉप दौड़ती है तो उसकी स्पीड 110 से 130 के बीच होती है। एक ट्रेन में 22 से 24 कोच होते हैं। एक कोच में करीब 70 यात्री सवार होते हैं। इस हिसाब से हॉलीडे ट्रेन में 1500 से 1800 यात्री होंगे। वहीं अब नई तकनीकी आने के बाद इमरजेंसी ब्रेक लगाना बस हल्का झटका लगता है। वहीं जिस समय स्टेशन मास्टर ने गलत सिग्नल दिया था, उस समय डाउन लाइन पर मालगाड़ी आने का समय था। अगर उस समय मालगाड़ी आ जाती तो बड़ा हादसा हो जाता। अगला हम देख लेते हैं, स्टेशन मास्टर सहित पाँच रेलकर्मी है जो हिरासत में है, जो आपके उड़ीसा बालेश्वर में दो जून को हुई जो ट्रेन दुर्घटना की जाँच कर रही है। सीबीआई ने रविवार को बहानागा के सहायक स्टेशन मास्टर एस बी मोहित समेत पाँच रेल कर्मियों को हिरासत में लिया। स्टेशन मास्टर के अलावा जिन्हें हिरासत में लिया गया उनमें सिग्नल से जुड़े टेक्नीशियन व अन्य कर्मी भी शामिल है। सीबीआई की टीम इन्हीं से पूछताछ कर रही है। जांचकर्ताओं को शक है कि घटना वाले दिन ऑटोमेटिक सिग्नल सिस्टम में छेड़छाड़ हुई थी। यह तकनीकी की जो खराबी है उसकी वजह से हुआ या कोई भी किसी भी प्रकार की साजिश थी तो उसकी इस पे जाँच चल रही है। सिग्नल सिस्टम की खराबी और लापरवाही छेड़छाड़ में पूछताछ कोरोमंडल एक्सप्रेस मालगाड़ी वाले ट्रैक पर कैसे गई थी, इसकी अभी वर्तमान में जाँच चल रही है। रेल हादसे में थे, इसमें भी दो सौ अट्ठासी लोगों की जान गई थी और 1100 से ज़्यादा घायल है। और आपको बता दिया जाए, हादसे के बाद जो सुरक्षा श्रेणी में रिक्त पद है वो भरने की अब आदेश भी दे दिए गए हैं कि रेलवे में जितने भी सेफ्टी कैटेगरी से जुड़े हुए हैं तो आपके ज़्यादा से ज़्यादा वैकेंसी है वो डिक्लेयर की जाएगी।